दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं उर्मिलेश। बड़ी दिलचस्प बात है दोनों के लिए। देश के जाने माने राजनीतिक नेता जो पिछले छप्पन सालों से देश की संसद में या विधान मंडलों में सदस्य के रूप में यानी पार्लियामेंट्री politics में हैं, छप्पन सालों से, उनका नाम है शरद पवार। उनके लिए भी बहुत दिलचस्प है और एनडीटीवी के लिए भी बहुत दिलचस्प है कि एनडीटीवी ने शरद पवार का इंटरव्यू हिंडनबर्ग रिपोर्ट के कॉन्टेक्स्ट में अडानी ग्रुप वगैरह का जो मसला था, जो इतने दिनों तक संसद में चला, जिसकी वजह से संसद की कार्रवाई हो ही नहीं पाई और अब संसद का जो बजट सेशन था वो स्थगित भी हो गया अनिश्चित काल के लिए। तो ये जो पहलू है अडानी ग्रुप के बारे में, उनके जो कमेंट्स हैं, JPC की मांग जो विपक्ष की रही है उसको लेकर उनके जो कमेंट हैं, वही इस इंटरव्यू के सबसे अहम पहलू बन गए हैं। तो इसलिए दोनों के लिए बड़ा दिलचस्प है। अब कोई दूसरा अगर टेलीविजन चैनल होता या अखबार होता, उसमें इंटरव्यू आता तो शायद उसको लोग अलग ढंग से देखते, लेकिन ये एक ऐसे चैनल में आया है जो आ, उसी उद्योग समूह की एक कंपनी के स्वामित्व में चलता है। तो ये इसलिए अभी कुछ महीने पहले ही टेक ओवर हुआ, तो ऐसे में बड़ा दिलचस्प है दोनों के लिए। बहरहाल हम ये नहीं कह रहे हैं कि किसी भी टीवी चैनल का किसी ग्रुप के साथ अगर उसका रिश्ता है तो इंटरव्यू करने का अधिकार नहीं है, बिल्कुल इस पर हम बात ही नहीं कर रहे हैं। हम तो ये बता रहे हैं कि दोनों चीज़ें दिलचस्प हैं। शरद पवार का ये इंटरव्यू इसलिए भी दिलचस्प है दोस्तों कि शरद पवार और अदानी साहब के जो रिश्ते हैं वो किसी से छुपे नहीं हैं। वो आ, महाराष्ट्र की जो politics है, महाराष्ट्र की का जो मीडिया है उसमें और देश में भी चर्चा रही है। तो केवल भारतीय जनता पार्टी के जो टॉप लेवल के पॉलिटिशियन हैं, सियासतदान हैं, केवल उन्हीं के साथ आ, इस उद्योग समूह के सबसे बड़े जो पूंजीपति हैं, जो, जो उसके मालिक हैं, केवल उन्हीं के, के रिश्ते ही केवल आ, बहुत प्रगाढ़ और बहुत ही गहरे नहीं रहे हैं, बल्कि विपक्ष में जो लोग हैं उनके साथ भी बहुत अच्छे रहे हैं। और कांग्रेस पार्टी में भी कौन नहीं जानता कि कांग्रेस पार्टी में भी उस उद्योग समूह के आ, बहुत अच्छे रिश्ते रहे हैं, और ये बात कई बार उद्योग समूह के लोगों ने भी कई बार कही है। तो ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन बहरहाल आज की जो चर्चा है हम केंद्रित करेंगे कि क्या शरद पवार की जो ये बयानबाजी है, ये जो उनका इंटरव्यू है, इंटरव्यू में जो बातें उन्होंने कही हैं, क्या विपक्ष की राजनीति को ये पंचर करने वाली है? क्या विपक्ष के बीच में जो एकजुटता उभरी थी वो दो स्तरों पर, एक तो संसद के बाहर और एक संसद के अंदर, तो क्या इसको बिल्कुल इसका इसको पंचर कर देगी ये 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 जो बयानबाजी है?
देखिए, JPC के सवाल पर मैं समझता हूं कि शरद पवार और उनकी पार्टी ने पहले ही किनारा कर लिया था अपोजिशन से। जो 19-20 संगठनों का, दलों का जो एक अलायंस दिखाई दे रहा था इस मुद्दे पर, अलायंस का मतलब पॉलिटिकल अलायंस नहीं बल्कि फ्लोर, जो पार्लियामेंट का फ्लोर है उसमें और उससे जुड़े जो मसले हैं उनको लेकर टीएमसी, टीएमसी कुछ एक मुद्दों पर अपोजिशन के साथ आई, खासकर राहुल गांधी की सदस्यता जब खत्म की गई उस मुद्दे पर साथ आई, लेकिन अदरवाइज टीएमसी एक पार्टी के तौर पे ममता बनर्जी की अगुवाई वाली पार्टी, वह भी JPC के मुद्दे पर सहमत नहीं थी। लेकिन हम दोस्तों शरद पवार साहब जो बहुत सारे जो कमेंटेटर्स लिख रहे हैं या बोल रहे हैं कि साहब उनकी गुगली से अपोजिशन खत्म हो जाएगा, एकजुटता बिखर जाएगी। देखिए, एकजुटता जितनी थी, ऐसा नहीं है कि इस बयान से एकजुटता खत्म हो जाएगी। जो एकजुटता है वो रहेगी। हो सकता है वो भविष्य में उसकी स्थिति और खराब हो जाए, हो सकता है कि 2024 आते आते कोई एकजुटता न रह जाए, और हो सकता है कि एकजुटता बहुत बढ़ जाए। लेकिन एक इंटरव्यू के कारण ऐसा नहीं है, क्योंकि शरद पवार अपने इंटरव्यू में साफ ये कहते हैं कि कांग्रेस के साथ उनके रिश्तों पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, ये वो बात साफ कह रहे हैं। और अनेक मुद्दों पर शरद पवार लगातार, आज की बात केवल नहीं है, उनके जो भतीजे हैं अजित पवार, उन्होंने तो अपने घनिष्ठतम जो सहयोगी दल है वहां पर महाराष्ट्र में, आई मीन तीन दलों का जो गठबंधन है, शिवसेना उद्धव ठाकरे, कांग्रेस पार्टी और एनसीपी, उसमें ज़्यादा घनिष्ठता अगर देखी जाए तो शिवसेना से है। और शिवसेना के भी कई पार्टी स्टैंड पर अजित पवार ने असहमति जाहिर की है और उनका बयान खुलेआम आया है। तो बयान देने से ये पार्टी एनसीपी बयान देती है, करती कुछ है। इन पार्टियों के नेता दरअसल बहुत चतुर हैं। जितना मीडिया समझता है अपने को चतुर और मीडिया के लोग समझते हैं चतुर, उससे कम पॉलिटिशियन चतुर नहीं है। अपनी अपनी ज़रूरत के हिसाब से जिन दबावों के बीच वो काम करते हैं उनको, उन दबावों से अपने को मुक्त करने के लिए वो बयान अलग-अलग देते रहते हैं, लेकिन करते वही हैं जिससे उनके पॉलिटिकल इंटरेस्ट भी सर्व हों और उनके पर्सनल इंटरेस्ट भी सर्व हों। ये दोनों वो देखते हैं। शरद पवार का जो मैं समझता हूं जो बयान है और जो ये इंटरव्यू है वो आई मीन कुल मिलाकर इन दोनों के हिसाब से दिया गया इंटरव्यू लगता है। दूसरी बात जो बहुत महत्वपूर्ण मुझे नजर आ रही है, इस पर जो प्रतिक्रियाएं अपोजिशन के नेताओं की आई हैं उसमें मैं समझता हूं कि कांग्रेस पार्टी की जो प्रतिक्रिया है वो बहुत सधी हुई है। और कांग्रेस के जयराम रमेश जो उसके पार्टी प्रवक्ता हैं, आ, उनका कहना था कि इस संविधान की रक्षा के लिए सभी 20 विपक्षी दल एनसीपी सहित सभी एकजुट हैं, उसमें कोई दिक्कत हमारी नहीं है। मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा कि भाई हमारी विपक्ष के नेताओं से बातचीत होती रहती है और हमने विपक्ष के अनेक नेताओं से हाल के दिनों में बातचीत की है, उनको आमंत्रित भी किया है। उसमें उन्होंने खास तौर पे बिहार के मुख्यमंत्री और आरजेडी और जेडीयू और कांग्रेस पार्टी के अलायंस की सरकार चला रहे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का नाम लिया और नीतीश कुमार ने उसके कुछ ही देर बाद ये जब पत्रकारों ने उनसे पूछा तो उन्होंने भी इसकी पुष्टि की कि हाँ, खड़गे साहब का फोन आया था और उनसे बातचीत हुई है। बातचीत क्या हुई है, क्या प्रोग्राम तय हुआ है, इसके बारे में किसी ने आ, इसका इसका ब्यौरा नहीं दिया। लेकिन कहने का मेरा मतलब यह है कि खड़गे साहब का जो बयान है कि नीतीश कुमार से बात हो रही है, स्टालिन, एम के स्टालिन तमिलनाडु के मुख्यमंत्री से बात हो रही है, डीएमके के नेता उद्धव ठाकरे उनसे भी बात हो रही है, इस तरह के तमाम नामों को उन्होंने लिया। तो अगर अडानी ग्रुप को लेकर जो ये जो एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन दिखाई देती है शरद पवार और दूसरे विपक्षी दलों में, अब जैसे टीएमसी एक ऐसी पार्टी है वो भी इस मुद्दे पर बिल्कुल साफ नहीं आई JPC को लेकर। लेकिन आप देखिए महुआ मोइत्रा जो टीएमसी की नेता हैं वो तो अपनी ही पार्टी लाइन को एक तरह से लांघती नजर आती हैं। उन्होंने तो ये तक कह दिया अभी शरद पवार जी के इंटरव्यू का नाम लिए बगैर, लेकिन उसी पर ये उनका पूरा कमेंट है, जो कांग्रेस पार्टी की एक सधी हुई प्रतिक्रिया है उससे बिल्कुल उलट उनकी बिल्कुल बेलौस बेलाग प्रतिक्रिया है। और वो ये कहती हैं कि बताइए साहब, अपने ही अपने ही समूह का चैनल जिस समूह पर अटैक हो रहा है और जिसका बचाव कुछ नेता कर रहे हैं, उनका ये कहना है, शरद पवार का नाम लिए बगैर उन्होंने कहा कि उसी ग्रुप का चैनल जो है उसी ग्रुप के लोगों के बारे में उस ग्रुप के जो टॉप लोग हैं उनके मित्रों का इंटरव्यू कर रहे हैं, इस तरह की बात उन्होंने कही और पूरी तरह उनका अटैक शरद पवार पर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन टीएमसी उनकी जो पार्टी है JPC की मांग से असहमत रही है। अब दोस्तों एक बहुत महत्वपूर्ण बात JPC पर, शरद पवार जैसा छप्पन सालों का अनुभवी सांसद ये कह रहा है कि JPC की मांग से वो सहमत नहीं है क्योंकि JPC से कोई फायदा अपोजिशन को नहीं होने वाला। अब ये जो बयान है, मैं समझता हूं कि निश्चित रूप से इसके पीछे उनकी कोई राजनीतिक चतुर चातुर्य है, उनकी कोई चतुराई है जिसकी वजह से ये बोल रहे हैं। सवाल इस बात का नहीं है कि सत्ता पक्ष जो भारतीय जनता पार्टी का है उसी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट JPC में ज्यादा होंगे, इसलिए दबाव होगा और वो ऑब्जेक्टिव, निष्पक्ष या विस्तृत रिपोर्ट नहीं दे पाएगी जिससे कि सच्चाई का पता चले। ये जो आर्गुमेंट है, मैं समझता हूं इसको सिरे से खारिज किया जाना चाहिए। जितना मैंने पार्लियामेंट्री सिस्टम को समझा है एक जर्नलिस्ट के तौर पे, और वह भी भारत की पार्लियामेंट को लगातार कवर करने वाले एक जर्नलिस्ट के तौर पे, जो पार्लियामेंट्री कमेटी इस तरह की बनती है, खासकर जो ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी है, आप चाहे कितना भी उसमें हिस्सेदारी जो है सत्ता पक्ष की ज़्यादा हो, लेकिन जो डॉक्यूमेंट्स माने जा, मांगे जाते हैं, जो प्रमाण, साक्ष्य और सबूत जो लाए जाते हैं और उसको देने के लिए सरकार बाध्य होती है, अधिकारियों पर उसका बहुत ज़्यादा दबाव होता है। कोई भी एजेंसी ये नहीं कह सकती कि पार्लियामेंट्री कमेटी को यह वो डॉक्यूमेंट नहीं देगी। ऐसी स्थिति में मैं समझता हूं कि जो सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में जांच की बात है या जांच जो चल रही है, उससे JPC को कॉन्ट्रडिक्ट करना या ये कहना कि इसमें तो कुछ निकलेगा नहीं, जो भी निकलेगा कोर्ट से निकलेगा, माननीय सुप्रीम कोर्ट का पूरा सम्मान करते हुए ये कहा जा सकता है कि JPC की जो डिमांड है और JPC का जो मसला है, JPC पहले भी और भारतीय जनता पार्टी स्वयं जब अपोजिशन में थी तो न जाने कितनी बार JPC के लिए वो सत्ता पक्ष पर दबाव डालती थी। तो ये अपोजिशन मांग करता है, सत्ता पक्ष उसके खिलाफ जाता है या उसको इनकार करता है, लेकिन कई मौकों पर बनी भी हैं JPC। तो हमारा ये कहना है कि पवार साहब का ये कहना कि JPC फालतू है, उसका कोई मतलब नहीं है, उससे कुछ निकलेगा नहीं, ये सच नहीं है। संख्या विपक्ष की JPC की मेंबर्स मेंबर्स में कम होने के बावजूद JPC से बहुत कुछ चीजें निकल सकती हैं। सच और जो सच नहीं है, उन दोनों के बीच में बहुत सारी चीज़ें रहस्य उद्घाटित हो सकती हैं। मैं किसी भी हिंडनबर्ग रिपोर्ट या किसी भी और किसी आरोप में मैं नहीं जा रहा हूं कि उसमें सही है या गलत है, ये तो जांच का विषय है और जांच ही की मांग विपक्ष करता रहा है और कुछ उसने नहीं किया है। उसने कहा कि एक ऑब्जेक्टिव, निष्पक्ष, पारदर्शी जांच होनी चाहिए जिससे सरकार लगातार इनकार करती रही है। तो ये एक पहलू मैं समझता हूं कि पवार साहब का जो है वो उनके छप्पन वर्षों के संसदीय जीवन के अनुभवों के की रोशनी में जो बात निकली है वो मैं समझता हूं कि कन्विंसिंग नहीं है। एक तो ये। दूसरी बात जो वो ये कहते हैं कि टारगेट टारगेटेड मतलब आई मीन ये ये पूरा का पूरा अभियान रहा है, खासकर जो कांग्रेस के नेतृत्व में चला है, ये इस पर भी अलग-अलग ओपिनियन है, जिस पर आपको हमने बताया ही कि कितने अलग अलग ढंग के बयान उन पर आए हैं प्रतिपक्ष के नेताओं के, और बहुत सारे लोग उनसे हमेशा उनकी इज्जत करते हैं, उनके अनुभव की, उनकी वरिष्ठता की, वे लोग भी उनसे डिफर करते रहे हैं इस मुद्दे पर। और इसीलिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के यहाँ जब अपोजिशन के सारे नेता, बहुत सारे उनके सांसद जब डिमॉन्स्ट्रेशन लेकर या यूँ कहा जाए कि वो डेलीगेशन लेकर गए, तो उसमें एनसीपी नहीं थी। इस पर कई लोगों ने उस समय दुख जाहिर किया और अफसोस जताया कि ऐसा शरद पवार साहब की पार्टी क्यों कर रही है, टीएमसी क्यों कर रही है, ये सब मसले हैं। लेकिन बिल्कुल दोस्तों, चलते चलते हम आखिर में ये जरूर कहेंगे कि शरद पवार आज से 10-15 साल पहले जिस तरह की राजनीति करते थे, या बल्कि 20 साल पहले जिस तरह की राजनीति करते थे, उनका एक लंबा अनुभव रहा है देश की राजनीति में, महाराष्ट्र की राजनीति में। लेकिन जो स्थितियाँ हैं और जो कारण हैं, मैं कारणों पर नहीं जाऊँगा, लेकिन आज उनको कोई मराठा महाबली कहकर संबोधित नहीं करता। आज उनको कोई आ, आ, मराठा सरदार कहकर या महाबली कहकर संबोधित इसलिए नहीं करता क्योंकि वाकई शरद पवार चाहे भले पिछले नौ सालों के भारतीय जनता पार्टी की रिजीम में बड़े हमलों से बचे रहे हैं सरकार के, लेकिन बहुत सारे कंप्रोमाइजेस तो उनको करने पड़े हैं। तो उनका वो जो शौर्य, उनका वह जो एक प्रभामंडल है, वो निश्चित रूप से कमजोर हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन विपक्ष के साथ जो उनकी एकजुटता का प्रश्न है वो लगभग इंटैक्ट रहा है। और याद कीजिए 2019 में कांग्रेस के साथ तमाम दबाव तनाव के बावजूद उनका सीट शेयरिंग अरेंजमेंट था। दोनों पार्टियों ने मिलकर चुनाव लड़ा और सीटें उन लोगों ने डिसाइड की थी कि कौन कितना सीट लड़ेगा। शरद पवार अपोजिशन के लीडर के तौर पे बहुत सारे प्रदेशों के नेताओं से बातचीत कर रहे थे और उनका तो यह तक कहना था कि जिन प्रदेशों में जो क्षेत्रीय दल डोमिनेंट है, प्रभावी है, उसको सबसे अधिक सीटें दी जानी चाहिए और सभी लोग मिलकर चुनाव लड़ें, या जो सीट का शेयरिंग है उसको कम से कम अमली जामा पहनाएँ। हो सकता है कि इस चुनाव में भी वह इसी तरह की थीसिस लेकर आ जाएँ। तो उनका जहाँ तक प्रश्न है, किसी बड़े कारपोरेट समूह के साथ जो उनके निजी रिश्ते हैं वो अपनी जगह है, उसमें चातुर्य है, उसमें समझदारी है, समझदारी विद इन द कोर्ट, और उसमें कोई मजबूरी भी है। लेकिन जहाँ तक अपोजिशन का प्रश्न है, वो मैं नहीं समझता हूँ कि जो एक लगातार कल से ही कहा जा रहा है कि उन्होंने जो गुगली फेंकी है उससे अपोजिशन चौपट हो गया है, दर वो उसकी हालत बहुत पंचर हो गई है। मुझे लगता है कि ये कुछ ज़्यादा कहा जा रहा है, क्योंकि शरद पवार फिलहाल आ, मैं नहीं समझता कि सत्ता पक्ष की तरफ जाएंगे और अपोजिशन के साथ खड़ा नहीं होंगे, चाहे स्थितियां जो भी हों, जिस तरह की भी वो बात कर रहे हों। कई बार वो बात कुछ करते हैं और करते कुछ हैं, तो ये देखना होगा। लेकिन अपोजिशन के जो बड़े नेता हैं, स्टॉलवर्ट्स हैं, ये बात सही है कि उनके बीच अभी तक कोई ठोस पहलकदमी कहीं से नहीं दिखाई दे रही है। हो सकता है आगे आने वाले दिनों में कुछ चीज़ें क्लियर हों। और वैसे भी कर्नाटक के चुनाव के बाद मैं समझता हूं कि देश में विपक्षी जो एकजुटता है, उसका जो मसला है, उसकी जो प्रक्रिया है, उसका जो प्रोसेस है, वो शायद शायद वो कुछ ज़्यादा साफ साफ जाहिर होकर सामने आएगा। तो आज दोस्तों इतना ही, लेकिन शरद पवार ने अपने इस इंटरव्यू के साथ ज़रूर एक एक बहस तो छेड़ ही दी है। और आजकल इंटरव्यू वैसे भी बहुत आ रहे हैं। मैंने देखा है कि ऐसे लोग जो कांग्रेस में थे और आजकल दूसरे खेमे में बोल रहे हैं या दूसरे खेमे की आवाज़ की तरह उनकी आवाज़ दिखाई देती है, ऐसे लोग काफ़ी इंटरव्यू दे रहे हैं। तो आज इतना ही, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।